जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। स्वागत है आपके अपने YouTube channel Sarkari Prudence 37 में। तो vdo के री एग्ज़ाम को लेके आप सभी लोगों के मन में डाउट है कि भर्ती रद्द होगी या दोबारा होगा, एग्ज़ाम होगा इसका, ठीक है। तो आपको एक बड़ी खुशखबरी और बड़ी अपडेट के साथ मैं इस video में आया हूँ, ठीक है। कोई भी आपको ये जानकारी नहीं देगा, इस चैनल के माध्यम से ही आपको सही और सटीक जानकारी दी जाएगी। तो जैसा कि आपको पता है, उन्नीस सौ तिरपन नंबर और पदों पर ये भर्ती आई थी जून 2018 के अंदर, ठीक है। तो इसमें से ये जो आपकी पोस्ट थी तीन प्रकार की थी, उन्नीस सौ तिरपन नंबर ऑफ टोटल वैकेंसी था आपका, और ग्राम विकास अधिकारी, ठीक है, और ग्राम पंचायत अधिकारी, और एक आपका था पर्यवेक्षक वाला, समाज कल्याण पर्यवेक्षक, ठीक है। तो समाज कल्याण पर्यवेक्षक के चौंसठ पोस्ट थी और जो ग्राम विकास अधिकारी है उसके आपके तीन सौ बासठ पोस्ट थी यहाँ पे, ठीक है। और बात करते हैं पंद्रह सौ बाईस पोस्ट किसकी थी आपकी, ग्राम पंचायत अधिकारी की, ठीक। तो अब बात करते हैं कि सर इसमें नंबर ऑफ एप्लीकेशन फॉर्म कितना फिल हुआ है, ठीक है। बहुत सारे बच्चों के डाउट थे। मैं जब यूपीएसआई के फिजिकल की अपडेट दे रहा था गोरखपुर और आपका गोरखपुर लखनऊ साइड का जब मैं आपको डाटा दे रहा था फिजिकल का, ठीक है, तो उस समय बच्चों ने बहुत सारे डाउट। तो अब बताता हूँ मैं आपको टोटल जो एप्लीकेशन फॉर्म है, फोर्टीन लाख, चौदह लाख एप्लीकेशन फॉर्म जो है इस भर्ती के फिल हुआ है। और एग्ज़ाम जो देखिए नौ लाख बच्चे हैं ऐसे हैं जिन्होंने क्या है टोटल स्टूडेंट जिन्होंने अटेम्प्ट किया है, मतलब कि कैंडिडेट अभ्यर्थियों की संख्या है नौ लाख, ठीक। अब बात करते हैं कि सर इसका री एग्ज़ाम होगा या नहीं, तो मैं कहता हूं बच्चों उम्मीद है कि आपका री एग्ज़ाम बिल्कुल होगा, ठीक। तो जैसा कि थोड़ा मैं आपको गुप्त सूत्रों से जानकारी दे देता हूं कि उनतीस जून दो हज़ार अट्ठाईस, सॉरी उनतीस जून दो हज़ार अट्ठारह को इसका अप्लाई ऑनलाइन, ठीक है, एंड लास्ट डेट था। और अब बच्चों के मन में एक डाउट और भी आता है कि ट्रिपल सी सर्टिफिकेट या डॉक्यूमेंट कब तक का एलिजिबल माना जाएगा, ठीक है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन दूंगा हर, हर एक पीडीएफ की, हर एक डॉक्यूमेंट के बारे में, ठीक है। तो ट्रिपल सी जो डॉक्यूमेंट है आपका, जो आपका लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन, जो आवेदन पत्र की अंतिम जो तिथि थी, उसी तारीख का आपको एलिजिबल माना जाएगा, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी अपडेट है यहाँ पर, ठीक है। दूसरी चीज़ मैं ये कहता हूँ कि मुझे जहाँ तक लग रहा है, ठीक है, जहाँ तक मेरा ज्ञान है, जहाँ तक मुझे लगता है कि इसका एग्ज़ाम होने के कितने परसेंट, सेवेंटी एट परसेंट चांस है कि हो सकता है, ठीक है ना। बाकी थर्टी टू परसेंट मैं नहीं कह सकता, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और जो भी बच्चों ने ट्रिपल सी का जो सर्टिफिकेट है वो बनवा लें, और मान्य वही होगा जो दो हज़ार अट्ठारह लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन का है, वही एलिजिबल माना जाएगा। अभी देखिए जैसे कि आपको पता है UP triple S C, UP triple S C PET, पैट का भी पता ही होगा आपको, ठीक है। पैट के अभी क्या है, पंद्रह सोलह अक्टूबर को एग्ज़ाम होना है। उसके बाद देखते हैं UP triple S C vdo के रिगार्डिंग क्या यूपी गवर्नमेंट क्या करती है, इसके ऊपर एक्शन क्या लेती है सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक। तो ये चीज़ें देखनी ज़रूरी है, खाली हो हो में नहीं बोल सकते कि यार एग्ज़ाम हो गया या वो हो जाएगा ये हो जाएगा, ठीक है। तो हम फेक वीडियो नहीं बनाते, हम आपके लिए एक सही और सटीक इन्फॉर्मेशन लेके आते ताकि आप सभी लोगों को एक अच्छी जानकारी मिल सके, ठीक है। तो <clears throat> बाकी जैसे ही कुछ भी अपडेट आता है मेरे पास तो यूट्यूब पर सबसे पहले, ठीक है, आपको मैं ही जानकारी दूंगा, मेरा ही वीडियो आप देखना, ठीक है, और मैं आपको सही तरीके से मार्गदर्शन करूंगा, ठीक है। बाकी इतना ही कहना था, आप अपने <clears throat> और भी एग्ज़ाम की तैयारी में लगे रहें। देखिए एक चीज़ के ऊपर डिपेंड रहना सही नहीं है, ठीक है। तो अगर आप हमसे संपर्क साधना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, ठीक है। व्हाट्सएप पे भी हमने दे दिया है, ठीक है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको लिंक हमारे ग्रुप का। एंड मेरा पर्सनल नंबर, एक्चुअली मैं बिज़ी तो रहता हूँ, लेकिन हाँ अगर कोई इमरजेंसी है, कॉल है तो मैं ज़रूर पिक करूँगा। और आपको UP triple S C V D O हो, बी पी डी ओ हो, ठीक है, आपका, या पैट हो या फॉरेस्ट गार्ड हो, तमाम तरीके की जानकारी के लिए आज ही सब्सक्राइब कर लें हमारे Sarkari Prudence 37 को, ठीक है दोस्तों। तो मैं मिलता हूँ अगली अपडेट में। जय हिंद, वंदे मातरम।